Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है find the ratio of 30 days to 36 hours. तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर आपको बेसिकली बोला है आपको रेशियो फाइंड आउट करना है। किसका रेशियो फाइंड आउट करना है? 30 डेज टू 36 आवर्स। मैं एक बार लिख लेता हूँ, 30 डेज टू 36 आवर्स। अगर अपन को इन दोनों का रेशियो कैलकुलेट करना है तो मतलब ये दोनों सेम यूनिट्स में होने चाहिए। देखो एक तो डेज के अंदर है, लेकिन एक आई मीन एक चीज़ डेज़ के अंदर है और एक चीज़ हार्स के अंदर है, तो ये दोनों सूटेबल नहीं है। अपन को दोनों को, अ, same unit, I mean both the quantities should be in this same unit. तो फिर अपन, अपन ये, ये जो डेज़ है डेज़ को हार्स में क-, अ, कन्वर्ट कर देंगे, ये एज it is रहेगा। तो फिर, अ, एक दिन के अंदर, अ, एक दिन के अंदर अ, कितने हार्स होते हैं? 24 हार्स होते हैं, राइट? 24 हार्स होते हैं। तो यहाँ पे 30 डेज बोल रखा है, तो फिर हम लिखेंगे 30 डेज इंटू 24 हार्स, कितना मिलेगा आपको? 720 मिलेगा, ठीक है। ये 720 हो जाएगा और ये, ये, ये मतलब 720 हार्स हुए और इस, इसका कितना है? 36 हार्स है, राइट। अब अपन इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे? हम लिखेंगे रेशियो इज इक्वल्स टू, ये बेसिकली हो जाएगा, अ, 720 हार्स डिवाइडेड बाय 36 हार्स, ठीक है। अ, अब अपन इसको, अ, डिवाइड करेंगे, अपन को अपना आंसर मिलेगा। ये कैसे होगा? हम लिखेंगे टू एटीन ज़ा थर्टी सिक्स एंड टू थ्री सिक्सटी ज़ा एटीन, ठीक है। अब क्या बचा? थ्री सिक्सटी डिवाइड बाई एटीन बचा। इसको हम फर्दर करेंगे, टू नाइन ज़ा एटीन, टू वन एटी ज़ा थ्री सिक्सटी, ठीक है। इसको अब, अब हम फर्दर करेंगे, क्या बचा है? One ninety divide by, uh, one eighty divide by nine, तो नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, जीरो एज इट इज़ आएगा। तो कितना बचा? ट्वेंटी डिवाइड बाई वन। तो आपका रेशियो कितना हुआ? ये बेसिकली हुआ है आपका, हम लिखेंगे ratio is equals to twenty is to one, ठीक है। So this is your answer.